कितना प्यारा है ये क्या ये मुझसे बात करेगा हाई फ्रेंड विश्यो वेरी गुड मॉर्निंग जरा मुझसे भी बात करो प्लीज सुनो सुनो पता नहीं उसने मुझे क्यों काटा ए कई तो मेरा मजाग तो नहीं उड़ा रहे एसा मेरे साथ क्यों होता है अब मैं बताती हूँ कि तुम्हारे साथ क्या हुआ उस आफ्रिकन पार्ट ने तुम्हारे उंगली को काता बिल्ली तुम पर जप्टी डॉगी ने तुम्हे काता आपने सही कहा मॉम और इस वज़े से मैं बहुत परिशान हुआ लगता है जानवर उसे तुम्हारी पट्ती नहीं कहीं ऐसा इसलिए तो नहीं क्योंकि तुम उन्हें देखते ही घबरा जाते हो लेकिन डोरे मॉन आनिमल्स बहुत डरावने होते हैं स्पाइडर से इतना मढ़ डरा करो हाँ लेकिन वो तुम्हें जानवरों के साथ रहना सीखना होगा समझे क्या मुझे सीखना होगा लेकिन कैसे अभी समझाता हूँ तार्जन पैंस तार्जन? तार्जन को जंगल का राजकुमार कहते है जब तुम इसे पहनोगे तो तुम ताकतवर बन जाओगे और तुम भी जानवरों के दोस्त बन जाओगे वाँ! ये कितना कूल है अरे ये ड्रेस तो पुराने जमाने की लग रही है मैं तुम्हें एक और चीज देता हूँ अभी देखाता हूँ तार्जन रोप अब देखो कमाल अरे ये रोप तो हवा में लटक गई है तुम इससे उड़कर जहां भी जाहो जा सकते हो क्या? उस रोप पर? लेकिन यार वो रोप बहुत दूर है अरे तुम टेंशन मत लो एक मज़े की बात बताओ इन पैंट्स को पहन कर तुम जैसा कोई भी नॉन अथलीट उड़ सकता है सॉरी लेकिन मैं ये नहीं कर पाऊँगा कोई बात नहीं उड़ने की कोशिश तो करो मुझे बहुत डर लग रहा है तुम डरो मत जाओ अरे? ये मैंने कर दिखाया हुरे मैंने कर दिखाया देखा कुछ भी करना नामुम्किन नहीं है हाँ मैं आनिमल से दोस्ती जरूर करना चाहूँगा लेकिन आसपास तो कोई भी आनिमल नज़र नहीं आ रहा यहां खड़े रहने से कुछ नहीं होगा आनिमल्स को दूरने के लिए तुम्हें ही कोशिश करनी होगी समझके? लेकिन कैसे? तुम्हें चिलाना होगा और फिर जानवर इकठे हो जाएंगे मैं चिलाओं? ओके अब चिलाते हुए धूनो ठीक है मैं चला नो बिता रुको तुम इतना चिलाओगे तो कोई भी जानवर तुम्हारे पास नहीं आएगा लेकिन क्यो? इतने सारे कोई अरे डोरे मौन बताओ ये सब क्या हो रहा है शायद ये ची कोई को बुलाने के लिए थी नो बिता क्या मुझे अलग-अलग स्टाइल से चलाना पड़ेगा? अगर तुम्हें डॉगी इसको बुलाना है तो तुम बोलोगे और कैट्च के लिए आ-आ-आ-आ-आ-आ-आ-आ-आ-इ-, औके? सारी आवाजे एक जैसी ही तो है लेकिन ही बहुत खतरनाख है मुझे पहले ठोड़ी से प्राक्टेस कर लेने चाहिए हाँ, ये जगह बिलकुल सही है मैं सबसे पहले कौन सा अनेमल को बुलाओं समझ गया मैं सबसे पहले डॉक्स को बुलाओंगा यह कैट्स को बुलाने की आवाज है मैंने तुम्हें बताया था न मुझसे गलती हो गई इस पर है चिलाओ देखा अब ट्राय करोगे ऐसे इस आवाज से तुम्हें पॉक्रोजेस आगे डॉरे मौन कितनी बार बताओ इस तरह नहीं चिला सकते क्या मैं उसी तरह ही तो चला रहा हूँ यह क्या चूए चुप हो जाओ सबके सब फॉरे जाद हो जाओ अरे अच्छा अब तुम सब लोग वाबस चले जाओ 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 जल्दी जाओ अच्छा एक बात बताओ क्या तुम लोगों को यह जगा पसंद आई तुम लोगों को खुश देखकर मैं भी बहुत खुश हो रहा हूँ अरे तुम वही डॉगी हो ना जिसने मुझे काटा था सही कहा ना देखो बहुत हो चुका तुम सब रुख जाओ वैसे थोड़ी बहुत गलती मेरी भी थी चलो अब हम सब लोग दोस बन जाते हैं मुझे लग रहा है कि अब मैं अस्ती तारजन बन गया हूँ चलो अब यह सोचते हैं कि मुझे किस जानवर को बलाना चाहिए मेरे खयाल से लाइन को बलाना अच्छा रहेगा हाँ लाइन यहाँ लाइन कैसे हो सकता है लाइन तो जंगल में रहता है मैं तो अस्ती तारजन बन गया हूँ अपने घर से बाहर मत निकल ये ये खतरनाख हो सकता है आपको चेतावनी दी जाती है बचाओ ना जाने क्यों यहाँ हर कोई भाग रहा है नो बिकाओ कहां थे तुम मैं तुम्हें ही डून रहा था ये लोग इस तरह घबरा कर भाग क्यों रहे है वो इसलिए क्योंकि एक लाइन शेहर में घूम रहा है क्या एक लाइन मतलब मैंने एक अस्ति लाइन देखा था हमारे पडोस में ही कोई उसे पाल रहा था ये बहुत खतरनाक है चलो हम घर चलते हैं वहाँ पर एक लाइन है हम उसे सिटी पार्क में घेरने वाले हैं सुनो नोबते रुको क्या दिन आ गये है शेरब जोजोजो से शेहर में आने लग गये क्या हुआ इधर आओ क्या बात है एल्जा तुम भात क्यूं आई क्या तुम किसी चीज़ से नाराज हो चलो एक गठे घर चलते हैं तुम तो बहुत ज्यादा नाराज लगती हो एल्जा प्लीज मेरे लिए शान्त हो जाओ एल्जा सिपा यो फायर करो रुक जा रुको नो बिता देखो गोली बिल्कुल मैं चलाना क्या कर रहे हो बच्चे ये खतरनाख हो सकता है मैं खतरों से नहीं डरता और वैसे भी ये लाइन कितना शान्त है चलो आप बस भी करो मुझे बहुत गुदगुदी हो रही है ये बच्चा सही कह रहा है एल्जा को गोली मारना ठीक नहीं होगा सुनो एल्जा मेरी अच्छी बच्ची चलो चुप चाप अपने घर चलो अपने पिंजरे में पिंजरे में ऐसा मत करो इसे वापस पिंजरे में डालना ठीक नहीं होगा हाँ डोरे मौन ने सही कहा आपने इसे पिंजरे में बंद कर दिया था इसलिए वो भाग आई क्यों सही कहा न इतनी बड़ी शेरनी एक छोटे से पिंजरे में अपनी जिंदगी बिताई ये बिल्कुल गलत बात है आप प्लीज इसे वही भेज दीजिए जहां से ये आई है यहीं उसके लिए अच्छा होगा इसे इसके घर यानि जंगल में भेजना चाहिए प्लीज बात मान चाहिए मेरी एल्जा अब तुम अपना ध्यान रखना और अपने दोस्तों के साथ खुश रहना ठीक है गुद्बाई एल्जा गुद्बाई शेरनी अपना खयाल रखना चलो नोबिता घर चलते हैं क्या नोबिता ने ऐसा किया मैं सच कह रहा हूँ नोबिता सीधा शेर के पास चला गया मैं नहीं मान सकता कि उस जरपोग नोबिता ने ऐसा किया होगा ओ हाई शुदुका नोबिता, हर कोई यही कह रहा है कि तुमने बहुत भादुरी का काम किया है वो मैंने कुछ इतना बड़ा काम भी नहीं किया शिजुका अच्छा मैं उस तरफ आता हूँ बात सुनो बुद्धू, तुम अभी भी नोबिता ही हो, खुद को असली टार्जन मत समझो सही कहा जियान, मेरे साथ ऐसे क्यों होता है